मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत भ्यान की आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकट से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा इस पैकेज में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योक, गरह उद्योक, हमारे लगू मंजोले उद्योक हमारे MSME के लिए हैं, जो करोडों लोगों की आजी विका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्ब का मजबूत आधार है कल्शे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैसे पहले दी जाएगे यह फाइनेंशिल पाकेज दे रहे हैं मगर हमारी श्रमिक भाईयों और बहनों का कोई वास्ता नहीं उन लोगों को कोई सवलत अभी तक तो कहा नहीं गया है तो यह बताने का क्या तरीका है ऐसे तो हमने कई कई और बार सुन चुके हैं कि यह होने वाले हैं वह वह होने वाली है मेड in इंडिया होने वाली आज हम पीपी के ड्म समतियार कर रहे हैं यही बहुत बढ़ी बात है जान खत्रे में हैं भारत वाना सकते हैं यह Q जानते हैं मगर हर समिक भाईयों और बहनों का हालात का एक लवज अभी तक हमने सुना नहीं क्या हमें नजर नहीं आ रही है कहां तक वो लोग पैदल चलते चलते जा रहे पाउं पे छाले हाथ खाली जेब खाली और कोई उमीद नहीं कि घर तक भी पहुंचेंगे या नहीं झाले हुआ है